तो दोस्तों आज की हमारी जो वीडियो है उस वीडियो में हम बात करेंगे कि सर इक्विटी फंड्स क्या होते हैं और हाइब्रिड फंड्स क्या होते हैं, दोनों के बीच में क्या डिफरेंस होता है। अब बात ये आती है कि सर हम ये वाली बात क्यों कर रहे हैं। दोस्तों मैंने एक वीडियो बनाया था, उस वीडियो में मैंने बताया था कि म्यूचुअल फंड के अंदर जो सबसे ज़्यादा आपको रिटर्न देखने को मिलता है वो इक्विटी वाले फंड्स के अंदर मिलता है, एंड सेकेंड नंबर पर जिसमें लोग ज़्यादा इन्वेस्ट करते हैं वो हाइब्रिड फंड। तो इसलिए दोस्तों इन दोनों फंड्स के बीच में आपको डिफरेंस बताऊंगा, जिससे एक्चुअल में आपको पता चल सके कि आपको इक्विटी में इन्वेस्ट करना है या हाइब्रिड फंड्स के अंदर। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो को। तो दोस्तों वीडियो शुरू हो उससे पहले मैं विकास स्वागत करता हूं आपका Grow Business Finance Hub में। दोस्तों आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि म्यूचुअल फंड से रिलेटेड हर वीडियो आपको इस चैनल पर मिलती रहती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो को। तो सिंपली दोस्तों पहले हमारा है इक्विटी, इक्विटी और यहाँ पे हमारा हो गया हाइब्रिड फंड्स, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहला इनका जो डिफरेंस है, पहले हम बात करते हैं इन्वेस्टमेंट की। इन्वेस्टमेंट की अब बात ये आती है कि सर जो इक्विटी के फंड्स होते हैं ना, इसमें अगर हम इन्वेस्टमेंट करें तो हमारा पैसा कहाँ कहाँ इन्वेस्ट होता है। अगर आप इक्विटी वाले फंड्स के अंदर आपका पैसा इन्वेस्ट करते हो तो आपका पैसा कहाँ इन्वेस्ट होगा, स्टॉक के अंदर। कहाँ इन्वेस्ट होगा आपका पैसा, स्टॉक के अंदर। लेकिन यही हम बात करें कि हाइब्रिड फंड्स की, तो हाइब्रिड फंड्स में क्या होता है दोस्तों, हमारा जो पैसा होता है वो अलग अलग असेट्स क्लास में लगता है, मल्टी असेट्स क्लास में लगता है। असेट्स क्लास का मतलब यह है कि आपका जो पैसा है गोल्ड में भी लग रहा है, बॉन्ड्स में भी लग रहा है, स्टॉक में भी लग रहा है, ठीक है। इसीलिए इसको बोलते हैं अलग अलग असेट्स क्लास। जैसे यहाँ पे देख लीजिए स्टॉक, गोल्ड, बॉन्ड्स, ठीक है। तो अलग अलग असेट्स क्लास होती है, उसमें हमारा पैसा इन्वेस्ट होता है, ठीक है। सेकंड नंबर पे बात आती है कि सर रिस्क किसमें हमको ज्यादा देखने को मिलता है। यहाँ पे ये चीज देखो दोस्तों, आपने ये चीज सुना होगा कि शेयर बाजार, स्टॉक मार्केट, स्टॉक मार्केट में हम ट्रेडिंग इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि उसके लिए हमको प्रॉपर तरीके की जानकारी होनी चाहिए। अगर हम बिना जानकारी के ऑप्शन ट्रेडिंग करेंगे, इंट्राडे करेंगे तो क्या होगा, हमको लॉस हो जाएगा, क्योंकि मार्केट का एनालिसिस करना बहुत जरूरी है। इसीलिए दोस्तों क्या होता है, इक्विटी का सारा पैसा किसमें लगता है, स्टॉक में। अगर जहां भी बात आती है स्टॉक की तो वहां पे क्या होता है, रिस्क हमारा बढ़ जाता है। तो यहाँ पे कितना होगा दोस्तों, रिस्क हमारा, रिस्क हमारा बढ़ जाएगा, ज्यादा होता है। अगर आप इक्विटी वाले फंड्स में इन्वेस्ट करते हो तो रिस्क आपका बढ़ जाता है, ठीक है। लेकिन बात आती है कि सर हाइब्रिड फंड्स में क्या होता है, तो दोस्तों इसमें आपको जो रिस्क देखने को मिलता है वो आपको एवरेज रिस्क देखने को मिलता है। अब सर एवरेज रिस्क क्यों देखने को मिलता है, क्योंकि इसमें जो पैसा लगता है वो अलग अलग असेट्स क्लास में लगता है। अगर स्टॉक मार्केट डाउन जाता है तो गोल्ड अप आ जाएगा, तो गोल्ड से आपको रिटर्न मिल जाएगा। अगर गोल्ड का मार्केट डाउन जाता है तो बॉन्ड से स्टॉक है वो अप जाएंगे, मतलब एक अप जाएगा तो दूसरा डाउन होगा, इस हिसाब से ये चलता है। यहाँ पे जो आपको रिस्क देखने को मिलता है वो एवरेज रिस्क आपको देखने को मिलता है। तीसरे नंबर पर बात आती है कि सर रिटर्न किसमें हमको ज्यादा मिलता है।
सर रिटर्न हमको किसमें ज़्यादा मिलता है? तो यहाँ पे ये चीज़ देखो, इक्विटी वाले फंड से अगर इसका पैसा पूरा की पूरा स्टॉक के अंदर लग रहा है तो रिस्क आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। अगर रिस्क ज़्यादा है तो नॉर्मल सी बात है जो आपको रिटर्न मिलेगा वो भी यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा मात्रा में मिलेगा, ठीक है। काफ़ी अच्छा रिटर्न आपको देखने को मिलता है इक्विटी में। जैसा कि मैंने आपको बताया था, इक्विटी के अंदर अगर आप स्मॉल कैप कैटेगरी में इन्वेस्ट करो लॉन्ग टाइम के लिए तो अच्छा खासा रिटर्न आपको देखने को मिल सकता है। लेकिन यही बात आती है कि सर हाइब्रिड में हमको कितना रिटर्न मिलेगा, तो दोस्तों हमारे जो इक्विटी वाले फंड्स हैं उससे कम रिटर्न मिलता है हाइब्रिड फंड के अंदर, इतना आप समझ लो, ठीक है। तो बात यह आती है कि सर मान लीजिए अगर हमको इक्विटी वाले फंड्स के अंदर इन्वेस्ट करना है तो कौन कौन से ऐसे फंड्स हैं जिसमें हम इजीली इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो देखो इक्विटी वाले फंड्स के अंदर लार्ज कैप हो गया, मिड कैप हो गया, स्मॉल कैप हो गया, वैल्यू फंड्स हो गए, कॉन्ट्रा फंड्स हो गए, ठीक है, सेक्टोरल फंड्स हो गए, ऐसे बहुत से फंड है जिसमें आप इक्विटी फंड्स के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हो। लेकिन बात आती है कि सर, सर हाइब्रिड फंड्स में कौन कौन से फंड हैं जिसमें हम इजीली इन्वेस्टमेंट कर सकें। तो दोस्तों हाइब्रिड फंड्स में भी बहुत से ऐसे फंड्स हैं जिसमें आप इजीली इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, जैसे मल्टी असेट्स एलोकेशन फंड्स हो गया, अग्रेसिव हाइब्रिड फंड्स हो गए, डायनेमिक असेट्स फंड्स हो गए, इक्विटी सेविंग फंड्स हो गए, ऐसे बहुत से फंड्स हैं दोस्तों। अगर आप सर्च करोगे सिंपली, आप जिस भी प्लेटफॉर्म पे इन्वेस्ट कर रहे हो उस प्लेटफॉर्म में एक सर्च का ऑप्शन होता है, वहां पे आप सिंपली सर्च कर लो इक्विटी फंड्स, तो सारे कंप्लीट आपको लिस्ट आ जाएगी। अगर आप सर्च करोगे हाइब्रिड फंड्स तो जितने भी हाइब्रिड फंड्स आएंगे उसकी लिस्ट आ जाएगी, तो ईजिली आप कंपेयर करके ईजिली एनालिसिस करके इन्वेस्ट कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको कंप्लीट बता दिया है। लेकिन दोस्तों सबसे ज़्यादा जो Investor इन्वेस्ट करते हैं वो इक्विटी के अंदर करते हैं, और इसके बाद जो सेकंड नंबर पे इन्वेस्टमेंट चलता है Mutual Fund के अंदर वो हाइब्रिड फंड के अंदर चलता है। तो दोस्तों बहुत दोनों ही फंड काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन अगर आपका विजन क्लियर है, मुझे लॉन्ग टाइम के लिए इन्वेस्टमेंट करना है, तो इजीली आप इक्विटी वाले फंड्स के अंदर जा सकते हो, जिससे इजीली आपको फ्यूचर में अच्छा खासा रिटर्न मिल सके। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री श्याम दोस्तों, जय श्री राधे।